चिकित्सा विभाग की आठ कैडरों की भर्तियों की जो फ़ाइल है वो अब कहीं ना कहीं सामने आई है। सात कैडर की भर्ती जो है वो एक्टिव हो चुकी है, यहाँ पे सक्रिय हो चुकी है। ओपी थाकन जो डॉक्टर हैं उन्होंने साफ़ कर दिया है, लेकिन एक कैडर है फार्मासिस्ट, वो लगातार धरने में बैठा हुआ और उनकी जो नियुक्तियाँ हैं वो कहीं ना कहीं खटाई में जाती नज़र आ रही हैं। तमाम जो व्यक्ति हैं वो दूसरे दिन से, आज दूसरा दिन है और दोबारा से इन्होंने धरना शुरू किया है। एसीएस सुब्राम सिंह के सात समय, सात दिन का समय मांगने के बावजूद ग्यारह समय दिन का समय दिया और ये जब मांगों पर कोई विचार नहीं हुआ तब इन्होंने वापस से रुख अपनाया है, रण का जो आगाज़ है वो कर दिया है। सीपो के सामने लगातार दूसरे दिन से बैठे हुए हैं, मेरे सामने तमाम अभ्यर्थी खड़े हैं यहाँ पे और वो अपनी मांग को लेकर यहाँ पे अडिग है, बैठे हुए हैं। आमरण सिंह चेतावनी दे दी है। हम बात कर लेते हैं कुछ अभ्यर्थियों से। क्या नाम आपका?
मेरा नाम पुखराज है, मैं एसएमएस में फार्मासिस्ट हूँ सर। देखिए सर, हम पिछले तेईस दिन धरना दिया था, लेकिन फिर भी सात दिन सरकार ने बोल के हमारे को आश्वासन दिया, लेकिन उसमें गुम गुमराह हो गए हम। अभी हमारे फार्मासिस्ट साथी कम से कम डेढ़ सौ, दो सौ इकट्ठे हो रहे हैं और कल से हमारे दीपक जी फार्मासिस्ट है, जो सीनियर साथी है, वो आमरण अनशन पे आएँगे और ऐलान कर दिया है अब कम अब की बार हम फार्मासिस्ट की भर्ती पूरी करवा के रहेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए, हमेशा यहाँ से जान देनी पड़े, क्योंकि अब हमारे पास कुछ ही नहीं बचा है। और एज हो रहे हैं, फार्मासिस्ट भर्ती तो ग्यारह साल से नहीं हुई है, फार्मासिस्ट का दुर्व्यवहार हो रहा है। जब कोरोना के अंदर आप फूल बरसा रहे तब डंडे क्यों बरसा रहे हो, क्यों परेशान कर रहे हो? इस ये आंधी का मौसम, ये बारिश का मौसम परेशान करते जा रहे हो। लेकिन हमारे सरकार से एक ही राय है कि जित, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी फार्मासिस्ट की भर्ती पूरी करें। साथियों एक हो जाओ अभी, इसके अलावा अपने पास कुछ ही नहीं है। सरकार होश में आ जाओ, क्योंकि अब हम और ज़्यादा लॉलीपॉप खाने वाले नहीं है। ग्यारह साल से आपने हमारे को गुमराह कर करके कर करके परेशान कर रखा है। आठ हज़ार की नौकरी सुविधा पे करते सारी दुनिया, अब हमारे को साठ हज़ार की जरूरत है। इतने दिन से हम परेशान हो लिए, अब आगे से हम परेशान नहीं होंगे, न हम आपकी छोटी मोटी बातों के बहकावे में आने वाले हैं।
ठीक है, इन्होंने साफ़ कहा है कि अब आठ हज़ार नहीं साठ हज़ार की, क्योंकि दस साल हमने आपको सेवाएँ दी हैं। कोरोना वॉरियर्स के नाम से इनको जाना जाता था। कोरोना में जब था, जब इन्होंने सेवाएँ दी तब इनको फूल बरसाए गए थे। हाल फ़िलहाल ये सड़कों सड़कों पे हैं। दीपक संगानी हैं जो कल से आमरण अनशन बैठ रहे हैं, इनसे बात कर लेते हैं। दीपक, लास्ट मौका, अंतिम हथियार आपके पास संघर्ष कर रहे हो, इसके बाद में शायद सरकार भी नहीं देगी और आप धरने पे नहीं आओगे। क्या लगता है कि आप कहाँ तक आप आगे बढ़ पाओगे?
अब ये तो कहना उचित नहीं है कि कहाँ तक बढ़ पाएँगे, मगर ये ज़रूर है कि अगर हम यहाँ पर dharnapradarshan वो करेंगे और सरकार की आँख को खोलेंगे तो निश्चित रूप से हमारी प्रोविजनल लिस्ट जो जिसकी हमारी मुख्य मांग है वो हमें ज़रूर मिलेगी। यदि सरकार हमें इस आचार संहिता से पहले प्रोविजनल लिस्ट दे दी जा, दे दिए, दे देवे तो हम सरकार का बहुत ही आभारी रहेंगे और अन्यथा हम सरकार के विरुद्ध अब सड़कों पर उतरेंगे।
दीपक, कल से आमरण अनशन पर बैठ रहे हो आप, उम्र भी हो चुकी है आपकी, क्या लगता है कि आप स्टेमिना भी कम है?
ये मेरा एक प्रयास है और अगर इसमें मेरी जान भी चल जाती है तो मुझे इसका कोई गम नहीं रहेगा, क्योंकि मैं अपने परिवार को भी निश्चित रूप से कह के आया हूँ कि अब मैं प्रोविजनल लिस्ट लेकर ही घर पे आऊँगा और जब तक मुझे प्रोविजनल लिस्ट नहीं मिलेगी मैं यहाँ अनशन करूँगा।
दीपक चंगानी है, एक अभ्यर्थी और जुड़े, क्या नाम आपका?
ज्योतिष मीणा।
ज्योतिष, दोबारा धरने पे बैठना पड़ रहा है आपको, सात दिन का समय ग्यारह दिन का दिया गया आपको, मांगा सात दिन का था, क्या रणनीति रहने वाली है?
रणनीति तो यही है कि सर हम यहाँ पे कल से धरना वापस शुरू किया है तो हमारी प्रोविज़न लिस्ट जारी करें और हमें नियुक्ति देने की वो करें। और <clears throat> जैसा कि भैया ने बताया कि अभी कल से अनशन पे बैठेंगे तो जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं की जाएगी जब तक अनशन पे आमरण अनशन करना पड़ेगा और चाहे इसके लिए कुछ भी करना पड़े। और मैं तो यही कहना चाहूँगा कि हमारी प्रोविज़न लिस्ट जारी करें और हमें नियुक्ति दे जल्दी से जल्दी।
देखिए, नियुक्ति की मांग को लेकर यहाँ बैठे हुए हैं विश्वजीत हमारे साथ जुड़े हैं। विश्वजीत, लगातार आप धरने की मॉनिटरिंग कर रहे हैं, क्या लगता है कि अब दोबारा आपने संघर्ष तैयार किया है, एक रण जो है उसका आगाज कर दिया है, सरकार और अभ्यर्थी जो है आपके फार्मासिस्ट के वो आर पार की लड़ाई लड़ने में मूड में है?
बिल्कुल सर, आर पार की लड़ाई लड़ेंगे। पहले हमारा संयुक्त आठ कैडर में धरना हुआ था, मगर एक धरने का इतिहास है, जब कभी भी अगर कोई धरना खत्म होता है तो वो धरना दोबारा स्टार्ट होने में या तो दो महीने का समय लगता है, मगर तीन महीने का समय लगता है। मगर एक फार्मासिस्ट कैडर ऐसा कैडर है जो हमेशा एकत्रित है और संगठित है। इसी के तहत हमने तुरंत ही सात दिन का हमें अल्टीमेटम दिया गया था, मगर हमने ग्यारहवें दिन ही अपना वापस से टेंट गाड़ दिया है सिपू के बाहर। और हमारी मुख्य मांग यही है, जब तक प्रोविजनल सूची जारी नहीं होगी तब तक हम उठेंगे नहीं। साथ में हमारे सीनियर फार्मासिस्ट साथी दीपक जी संघाणी जी जो पचास साल के हो गए हैं, वो कितने साल नौकरी करेंगे? वो दस साल नौकरी करेंगे। भाई उन्होंने बीस साल तो दो सौ चौवन रुपये साठ पैसे में नौकरी कर ली। वो किस लिए लड़ रहे हैं? वो हमारे जैसे छोटे भाइयों के लिए लड़ रहे हैं, उनका हम दिल से स्वागत करते हैं। साथ में एक चीज़ विशेष रूप से ये भी है भाई, जिस समय देश पे आर्थिक मेडिकल संकट था उस समय हमने देश को उबारा है, राज्य को उबारा है, राज्य को अव्वल नंबर पे पहुंचा है, कोरोना जैसी महामारी से हमने जीत दिलाई है और राजस्थान को चिकित्सा के लेवल में एक नंबर पे पहुंचा है। और अब सरकार से हमारी मुख्य मांग यही है कि हमें तुरंत प्रभाव से प्रोविजनल सूची जारी करो। अगर वो हमारी प्रोविजनल सूची जारी नहीं करती है आचार संहिता से पहले तो हम यहाँ आमरण अनशन करेंगे। अगर हमारे सीनियर साथी दीपक जी छंगाणी जी के अगर कुछ भी जनानी होती है, उसकी संपूर्ण जिम्मेदारी संबंधित अधिकारी और राज्य सरकार और चिकित्सा मंत्री की होएगी। और साथ में उनको ये भी निश्चित कर देना चाहता हूँ मैं कि साहब हम आपके विरोधी नहीं हैं, हम वो लोग हैं जो आपको बिल्कुल गाजे बाजे और जोर शोर से आपको सत्ता में लाए हैं, मगर हुक्म है सत्ता के नशे में इतना भी मत चूर हो कि नजरें झुकानी पड़ जाए आपको। समय बड़ा बलवान है, आज आपकी लाठी में दम है, किसी दिन हमारी लाठी में भी दम होगा। इसी चीज़ को आप गौर से देखें। और रही बात चिकित्सा मंत्री जी राजा साहब हैं, खींवसर से हैं और लोहाट विधानसभा से हैं, उनसे मेरा विशेष अनुरोध है भाई आप राजा हो, अगर आप राजा हो और आपकी प्रजा अगर इस प्रकार से दुखी है तो आप समझ जाओ कि राजा चेंज भी हो सकता है भविष्य में। धन्यवाद।
विश्वजीत है, एक विकास किस प्रकार देखते हैं पूरे धरने को? दोबारा आपको ज़्यादा मिठानी पड़ी है, ओपी थाकन ने आपके लिए साफ साफ इनकार भी कर दिया है।
सर मैं पैरामेडिक आरटी कैडर से हूँ। जब भी पिछले अठारह तारीख को जैसे धरना स्टार्ट हुआ था तो हमने एक शपथ ली थी कि जब तक एक कैडर की नियुक्ति और फार्मा की प्रोविजनल लिस्ट नहीं आ जाती तब तक हम इनके साथ संघर्ष करेंगे। और आपको पता है पिछली इस नौ तारीख को पुलिस प्रशासन के द्वारा और पूर्व विधायक जी के द्वारा वादा किया गया था कि सात दिन में आपको अच्छी न्यूज़ मिलेगी, लेकिन सात दिन में अच्छी न्यूज़ अगर आपको नहीं मिलती है तो आठवें दिन आप आगे धरने पे बैठ सकते हो। तो मैं उनसे ये सवाल कर रहा हूँ कि आपने सात दिन का टाइम दिया था, हम चार दिन बाद में आए हैं, लेकिन वो हमारी गुड न्यूज़ कहाँ है? तो इसका कहने इसका मतलब ये होता है कि आपने झूठा वादा किया है। और आगे की हम सर ये कह रहे हैं कि जब हमने वादा ही कर दिया, वैसे भी मैं मीन वंशज हूँ, वादे का पक्का हूँ। हमने इनको अब जब हमारे भाई यहाँ पे आमरण अनशन पे बैठेंगे और हम घर पे बैठे रहें तो हमको भी शर्म आनी चाहिए। और मैं चिकित्सा मंत्री महोदय से ये कहना चाहता हूँ कि हमारी एक बहन मनीषा सोनी जब दुर्लभ जी में एडमिट हुई, भयानक हादसा हुआ, हो सकता था कि उनकी जान भी जा सकती थी, लेकिन उस परिस्थिति में आप उनसे दुर्लभ जी में मिलने नहीं गए, कम से कम आपका एक कमिटमेंट भी नहीं आया कहीं पे, Twitter पे कहीं पे हमने कोई मैसेज नहीं देखा। तो आप महिलाओं के प्रति संवेदनशील बताते हैं, आपकी सरकार इसी तो राम राज्य में महिलाओं के साथ ये इतना कुछ हो रहा है, उसके बाद में भी आप इनकी सुध नहीं ले रहे, तो ये सर गलत है।
विकास, बात करिए आपने मनीषा सोनी की, उनके आश्वासन भी दिया गया था कि शासन प्रशासन है उनकी देखरेख करेगा, उनका सब खर्चा है तमाम वो उठाएगा, और उनके उनका ऐसे कोई बात सामने नहीं आई।
सर जब मैं मनीषा सोनी जी से मिला था तो उनको ये भी नहीं पता है, उनको ये भी नहीं पता था कि किसी ने उनके इलाज की बात की है। एस एच ओ साहब चलो नेक दिल है, उन्होंने बोला कि हम इनका फ्री इलाज करवा देंगे, लेकिन हम गए तो वहाँ पे सर उनका सिटी स्कैन का जो रिपोर्ट है वो हमारे पास है, उनको सोलह हज़ार सोलह से अठारह हज़ार रुपये उन्होंने पे किए हैं। तो सबसे पहले फ्री इलाज की तो बात बाद में है, पहले वो पैसा रिफंड करवाया जाए उनको, और उसके बाद में जो भी आपने वादा किया है तो एस एच ओ साहब में हमने राम की छवि देखी थी कि कैसे भी करके आप उस बहन की जो भी समस्या है, उसके जो भी खर्चा है उसको सहायता दें।
ठीक है, ये विकास थे, क्या कहेंगे आप?
हमारा यही कहना है कि हमने हमने तेईस दिन के बाद धरना स्थगित किया, वो भी ए सी सुब्रा सिंह मैडम और हमारे पूर्व विधायक रामलाल जी शर्मा, इनके बोलने पर हमने धरना स्थगित किया और इन्होंने सात दिन का टाइम दिया, तो हमने सात दिन की जगह हमने ग्यारह दिन वेट कर लिया और नाई नाई मतलब नाई मतलब ए सी एस मैडम की तरफ से कोई प्रेस नोट जारी हुआ, ना ही हमारी वैकेंसी के बारे में कुछ गुड न्यूज़ मिली। तो सरकार से ए, सरकार ने मतलब हमारे हमने ग्यारह दिन वेट किया, सरकार ने मतलब ऐसा कोई भी पॉजिटिव रेस्पॉन्स नहीं दिया, जिस कारण हमने मतलब वो बैठ सके। इस इसलिए फिर हमने कल वापस धरना स्टार्ट किया और सरकार से हमारी यही मांग है कि जब तक फार्मासिस्ट की प्रोविजनल और छोटे कैडर की फाइनल लिस्ट नहीं आती, जब तक हम धरना नहीं छोड़ेंगे और धरना कंटिन्यू चलेगा।
क्या रणनीति रहने वाली है आप?
रणनीति हमारी रहेगी, कल से आमरण अनशन पे रहेंगे और कर्मी का अनशन चलेगा कंटिन्यू। और अगर सरकार जब भी नहीं मानती तो सड़कों पे उतरेंगे और ये भी नहीं हुआ तो हमारा यूनियन बना के और विधानसभा घेराव करेंगे और हो सका तो लोकसभा चुनाव में इस सरकार को हम बता देंगे कि बेरोजगार युवा कि बेरोजगार युवा <clears throat> क्या कर सकते हैं।
अभ्यर्थी ने दोबारा मोर्चा खोल दिया है और सिफू के सामने रण भेरी बजा दी है उन्होंने, या यूं कहें जाजम बजा दी है। अब देखने वाली बात यह होगी कि दोबारा इनका संघर्ष हो कहाँ तक प्रबल होता है, कितनी मजबूती मिलती है। हाल फिलहाल संख्या बल कम है, लेकिन लगातार आह्वान किया जा रहा है, कल से शायद इनकी संख्या बल और भी बढ़ोतरी होगी। अब सरकार और अभ्यर्थी हैं आर पार की लड़ाई के मूड में है। सिफू ने लगातार अपना काम कर दिया। सिफू के अंदर से जो सूचना आई है वो बता देता हूँ आपको, उसमें साफ कहा है कि आठ कैडर की भर्तियों की मांग की जा रही थी, उनमें सात कैडर जो हैं फार्मासिस्ट को छोड़कर तमाम उनकी कार्य जो विधि है वो शुरू हो चुकी है, लेकिन फार्मासिस्ट कैडर का लिए कोई भी अभी तक एक्टिविटी शुरू नहीं हुई है। ऐसे में ये निराशा है, लेकिन इनका जो आक्रोश और जुनून है वो नहीं बरकरार है। कैमरा पर्सन संजय शर्मा के साथ संदीप अग्रवाल, the Nagari media, Jaipur.